इसको सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आपके चेनल को बढ़ावा दें आपका जो चेनल है इसको मताप्ती पुर्जोर आगे बढ़ाया और सभी लोग इसको बार बार देगे आपका चेनल बहुत लंबे दूर पुरे देश में पहले और आपके चेनल को तरक्के मिले आपका जो तापती अर्जुन जो अभी चालू किया है आप लोगों ने नए बार से मैं आपको उसके लिए मैं सुपकामना देता हूँ आपती अर्जुन मैं उसको शेयर करें लाइक करें ऐसी जन्ता से मांग करता हूँ नमस्कात मैं सुर्या पटेल अर्जुन मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ विगत कई समय से मुल्ताई में ट्रेनों के स्टॉपइच की मांग से लोग काफी परशान है और इनकी यही परशानी ने आंदोलन का रूप ले लिए है हम आपको लेकर चलते इसी आंदोलन में मृत्युन्जे पटेल के साथ तो आज हम लोग आपको किसान इस्तंब बस इसेंड मुल्ताई पर लेकर आए हुए जहां पर मुल्ताई में रेल रोको आंदोलन काफी समय से चल रहा है और मुल्ताई की जनता शासन से अपना अधिकार मांग रही है कि मुल्ताई के स्टेशन पर ट्रेन को रोका जाए और कोई नहीं गंगा निगलने चाहिए यह दूसर कमार जी कहते हैं कि हो गई हो प्रवत से पिखलने चाहिए अब इस हमाले से कोई नहीं गंगा निगलने चाहिए मैं तोड़ा सा उसके अंदर एक लाग जाए और बार बार वहां अपमानीच भी होते हैं अपमानीच पहस होती है मैं तेरे को इतनी सी जगा के या इतनी सी सब्जी के शाली सापचास रुख अज हमारे बीच में जानांदुलन मंच के एक भावी नेता मौजूद है आईए हम उनसे आपको मिलवाते हैं तो सबसे पहले नमस्कार तापती अर्जुन में आपका सौगत है आप अपना परीचे दे दर्शकों को मैं आज ही शमीम खान जिलावाख बोट कमीटी का अध्यक सूमें और जन्मंच का एक साती हूँ आज हम यहां कई दिनों से और कई सालों से जन्मंच के माध्यम से रेल रोको आनुननन हमारा जारी है हमको बीच में आश्वसन दे दिया जाता है रेल वे प्रशासन के दौरा नेताओं के दौरा और उसके बार हमारा आनुननन को भी समाप करके हमारी जो आगे की प्रकृषिए होना रुख जाती है और उसके बाल वह समय घुजरता चल जाता है इस मुल्ताई शेहर को एक भी ट्रेन का इस्टापेश हुनों दिला नहीं पाए और खास करके मैं तो बड़ा अफसोस इस बात का है मुझे इस नगर के जो भारती इंत्रपाइटी के जो निता है इस नगर की पानी पी रहा है इस नगर कम अनाज खा रहा है उनको भी शर्म न याती है कि कम से कम इस नगर वासी मुल्ताई के नागरी होने के नाते मातापती के बच्चे होने के नाते इसके लिए जो आवाज उठाई गई है उसके लिए अपने सांसेद अपने पाईटी की लोगों पर दवाव डाले और ट्रेन का इस्टापिश करवाई दन्यवाद तो ये थे हाजी शमीम खान जी, आएए हम इनसे इस आंदोलन की विशे में भावी चर्चा करते हैं। देखिए मुल्ताई शहर में राजनीति के दलों की जिम्मेदारिया होती है। वो जिम्मेदारिया जब ये लोग पूरी नहीं किये। और यहाँ पर एक काकस बनता है मुल्ताई शहर में। भाजबा और कांग्रेस के लोग आपस मिलकर माफिया गिरी चलाते थे। तो उस समय आम जनता को और कुछ नागरी को को ये लगा कि अगर हम पाकियों के नीतिकत नेताओं पर भरिशा करेंगे तो इस शहर में माफियाओं का राज हो जाएगा। और इसी नजर को देखते हुए हम लोगों ने जनांदोन मंच आंदोनन का गठन किया। और उसी के चलते में आपको मालूम है कि हमने इस शहर में पाइप चोरी कांड जो करोड़ रुपए का था, राम मंदीर वाले मामले थे, SDM सत्तेंद ग्रवाल वाला जो मामला था, ब्रष्टाचार का 2,32 रुपए का मामला था, और जो भी इस तरह का मामला इस शहर में हमको दिखाई देता है, तो जनांदोन मंच अपनी जिम्मेदारियों का निर्वा हम सब साती मिलके करते हैं। जी अभी आंदोन मंच पिछले कई बरसों से लगाता ट्रेनों की स्टापेज की मंग करता आ रहा है। तो हमने दिल्ली जाके उनको ग्यापन सोपा था और हमने उनसे मांग की थी कि मुल्ताई में ठ्रेनों की बहुत आवशकता इसलिए है कि मुल्ताई पवित्रे नगरी है, धार्मिक नगरी है और यहां पर जो आबादी है 4-5 लाग की, एक बड़ा तैसील है बैतुल जिले क बात और यहां आर्थिक रूप से यहां विस एक राष्टी इस्तर पर गोभी के उत्पादक किसान जो है वो पूरे देश में गोभी सप्लाई करते हैं, अर्बो रुपए की गोभी सप्लाई करते हैं, और 25 बैंक है यहां पर, सोसाइटियों की बैंक की मिला के और पैसा जाता है, और आप देखेंगे कि यहां से मुक्तगिरी एक है जैनों का पवित्रत इस्तल है, उसके लिए भी यहां से ही लोग जाते हैं, और अब आप देखेंगे कि हाइवे का भी यहां सेंटर पाइंट हो गया है, तो सबतरब से यहां पर मुल्ताई शएर एक बड देखोंगे कि पूरे जिले में पूरे भारत में सबसे ज्यादा नौजवान पूरे मुल्ताई तैसिल का आपको आईटी इंफ्रेक्ट्रेक्ट्रेक्चर में यहां के नौजवान नोकरी पेशा है पूना हो बैंगलोर हो मुंबई हो दिल्ली हो अहमदाबाद हो यहां से लोग हमारा जो चात्र चात्रा हैं बड़े सेहरों में कॉलेजों में स्टूडेंट है और किसान भी अपनी फसल बेचने बाहर जाता है यह सब द्रस्टीकोन रखते हुए मुल्ताई में ट्रेनों का स्टापेज बहुत जरूरी है अभी शासन इस तर से आपको क्या-क्या- लेकि हम रेल प्रसासन से क्योंकि लोकल इस असन प्रसासन का कोई रोल नहीं होता है ट्रेनों की स्टॉपेज में यहां सिर्फ है तो जिम्मेदारी जिनकी है वह लोकल भारती जनता पार्टी के नेता मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि हम लगातार जब इतने सालों से जब हम डियारेम जियाम रेल मंत्री रेल भवान और तमाम जो इसका आपको नहीं लगता कि उन लोगों के तरफ से भी ग्यापन दिया जाता रहा है सांसत की जिम्मेदारी और सांसत को जो फीडबेक देने का काम करते हैं वो लोकल भाजबा के इस्तर के निता करते हैं तो हम लोकल सांसत से कहिyan कि हमारे शहर में ट्रेंट करा दीजए आंप क्रेडिट लेने की बाद लोकल भाजबा को मुम्राह करते हैं अगर आपने ट्रें रुपद ही तो जनान्दरुन मंच को क्रेडिट मिल जाएगा यह मूर्कता पूर्ण बाते हैं हम सब शहरवाजी अपने सांसा से निविंती करते हैं भाजबाइक नेताओं के माध्यम से कि आप अपने नेता से कहें हम भी कह रहे हैं कि आप हमारे हम उलताई में क्रेणों का श्टापेस तो करिए जिससे आम जनों को उसका लाब मिले और अभी आपका यह जो आंदोलन है यह कब तक चलेगा देगे लोगों की जो हम हम लगातार लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं हम को जा लोगों ने आशिरवाद स्वरूप यहां चंदा देने का काम किया है हम जा रहे हैं तो लोग कहना है कि भाईया इस बार उठना मत जब तक क्रेणों के स्टापेज को आप तक को नहीं मिले हमको नहीं मिले मतला आम जनता है कि आप तो एक माध्यम है जन अंदो प्रतिनिती जो है वह बैतुल गए और अभी हमने परसो जो है सांसत कारेले में जाके बाजबा कारेल में जाके अमने ग्यापन सोपा तो एक दबाव बन रहा है हम उम्मीद करते हैं यह आंदोलन के चरण में अगर आपको आंदोलन को आगे बढ़ाना है कि आपने बूह कर करते हैं वो जनता से फीड लेते हैं हम शाम को पूरे नगरवासियों से जहां तहां हर गली वाड शहर वैपारियों से मिल रहे हैं तो लोगों का यह कहना है कि अगली कड़ी में आप अब आठवे दिन में प्रवेश कर गया है तो नए वर्स में सब संकल्ब लेते हैं कुछ बुराईयों को छोड़ने का राच्छाईयों को सामील करने का संकल्ब लेते हैं हमने संकल्ब लिया है अच्छाई के तोर पर कि हम भारती जनता पार्टी के जो पूर पार्षद है कि आप जो है जनता की ट्रेन का स्टापेज मुलताई में ट्रेन रुकवाई यह हमारा पहला चरण है उसके बाद जो दूसरा चरण है वह हम जो नगार पाली का जो चुनाओं होंगे आपको मालूम है जन भावनाओं के अनुरूप जब चुनाओं आते हैं तब सरकारी सु करने वाला था अब चुनाओं लेट हो गया है मार्च में तो अब हम अगले चरण में जो भाजबा के प्रत्यासी बनने वाले हैं जो यह कहते कि हम जो हैं बहुत ज्यादा चर्चित है और हम जनता की सेवा करने लायक है तो भाजबा हमको टिकेट दे तो जो नाम चल रहे ह कि महिला प्रत्यासियों के पास हम जाएंगे और उनसे निवेदन करेंगे कि आप ठिकेट मांगने जा रही हैं भाजबा के से की तरफ से आप नगरपाली के अद्द्ध बनने का आप चेस्टा कर रही हैं तो आप हमारे लिए ट्रेनों के स्टॉपेज कराने में क्या मदद करेंगी यह बात को लेकर हम दूसरे चरण में महिलाओं के पास जाएंगे भाजबा की प्रत्यासि जो बनना चाह रही है और आपको जो आंदोलन है इसको लेकर आप मुल्ताई की जंता से क्या आवान करना चाहते कि वह आपको किस तरह से अपना समर्तन दिखाए देखिए हमको बहुत लंबा संगर्ष का अनुबाव है इस मुल्ताई शेहर ने गोली कांड देखा है गोडे वाली पुलिस देखिए पुलिस का त्याचार देखा है डारेट गोली मारने का अत्यार यह लोगों ने देखा है हम ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते जिससे आंदोलन पुलिस से कहा जी यार पी पुलिस से कहा लोकल पुलिस से कहा ibn से आफिए तैसिल दार से कहauen इवन बातार सब्सक्राइब करें लोगों तक बात पहुंचा रहे हैं लोग भी उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द हमारे और उनके संगर से ट्रेनों का इतियास जो रहा है वो ऐसे भी ट्रेन में हमको मिलेगी संगर से ही मिलेगी जी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्तकार तो आप बताईए कि इस आंदोलन को आप आगे के चर्णों में कैसे लेकर जाएंगे यह जो आंदोल में उन सब रेलों के लिए मैंने आंदोलन करा और पार्च पार्ट्रेन रोकी और नौ दिन जेल में गया यह तो मेरे लाएवाले साथी हैं जिनको इस बात का एहसास कराना बहुत जरूरी है कि मुलताई में अक्रमंड और निक्रस्ट रधिकारियों की वज़े से जो तेरा हैं यदि उन में अक्रमंड नहीं होती तो यह आम जनता को आंदोलन करने की कभी जरूरत नहीं बढ़ती वे लोग अपनी जरूरतों को बूरी करते हैं नीजी जरूरतों में अपना समय बरबाद कर देते हैं पर जन्ता से ओट लेकर जन्ता को कहे कहे आस्वासन और विचारों को भूल जाते हैं जिससे यहां पर बैकलाग खड़ा हो जाता है 25 साल पहले से यहां की जन्ता ने नेड़ने लिया कि कांग्रेस के सांसदों में दम नहीं था पर मैं यह कहना चाहता हूँ कि अस्वाब शेर खान ने चारचार ट्रेन रुखवाई और हमने मंत्री को रेलवे इस्टेशन पर बुलाया ऐसी इस्टीदी पैदा कर दी रेल के सामने हज्जारों की संख्या में लोगों को मैंने खड़ा किया और रेलवे के स्टीशन पर जो एंजिन रहता उसके सामने बैठा हमारे बाई पत्रकार गगंजी फैरे इस बात के गवाँ है कि मौहन सिंग भरियार वगेर के नाम से ट्रेनों को केस चले हम पर और हमको आठ साल बगतना पड़ा उस चीज से जो बात निकल के आई वो ये अब दरी समझे हम भॉपाल गए दिल्ली का मैं डियार्यू सीची का मेंबर रहा हूं जावलपुर रेलवे बोर्ड का मेरे वां 25 प्रस्ताव है आप देख सकते है आई टी आई लगा के और जैडार्यू सीची का मेंबर रहा हूं रेलवे बोर्ड समीती में मैं रेलवे कर अपने इस जंगटन में उसका ये माद्या में कि बहुत सारे काम हुए और सेज्ट जो रह गया है आपके ये भी बताना चाहता हूं पुरानी बात इसलिए कर रहा हूं कि पूर में ये मुल्टाई रेलवे स्टेशन को माडल रेलवे स्टेशन गोतीज्ट कर दिया गया था किन्तु पिछले 25 वर्सों में उस माडल रेलवे स्टेशन की कोई भी प्रक्रिया पूरी नहीं आज रेलवे स्टेशन पर सेड़ बने हैं बहुत सारी बैटने के लिए ब्रेंच बन गई है जो उची क्लास में लोग जाते हैं उनके लिए रेस्टाउज बन गया है प्रतिक इस्टेशन को उचा कर देना उसमें सेड़ लगा देना उसमें सारी अन्य सुमीदाय प्रदान करने का आउचित क्या है मैं भारत के रेल मंतिर से कहना चाहता हूं अपने माद्यम से मुल्टाई छेत्र की लगबग साड़े छे लाग जनता के माद्यम से कि आपको हमने एक अमराथी से नाकपुर और नाकपुर से इटार जी वायत जबलबूर ट्रेन का इस्टाबेज मांगा है वो भी इसलिए कि मुल्टाई की छेतर में बहुत सारे अपराधिक मामले सुप्रिम कोड और हाइकोड तक पहुचते हैं तो जबलबूर हाइकोड है हाइकोड में बहुत बार इसके लिए प्रयास किया है मुल्टाई के और अंदोलन भी चला है बैचूल गया है भोपाल गया हमारे कुछ जनप्रति नीदी मुल्टाई के वकीलों को लेकर दिल्ली भी गया है फोटो भी किच्वाई है पर यह लागडाउन जास्के से कुछ परीणाम आए त कि बहुष में 25 साल से हमने जो सांसोतों का चैन किया और वो सारे की सारे अक्रमंड निकले इसलिए सत्ता में भी परीवर्तन होना चाहिए लाजिमीटी की बात तों नहीं करना चाहता था मगर मुल्टाई के जनता से कहना चाहता हूं कि नेता कोई भी चुनो पर वो जनता क का सेवक हो आपकी कालर पकड़के खड़ा करके भाईगिरी करने वाला नहीं हो माफिया वाद इस तरह से बने परहात हम मुल्टाई में कि यह जनांदोर अन्मिंट की स्टापना हुई रेलवे के पानी के पाइप चोरी गए रेलवे का हज़ारों लाकों का कबारा चोरी गए बहुत सारी जब बार मुल्टाई के लिए आप कौन कौन सी ट्रेनों का मोटे मोटे तोर पर स्टापेज करवाना चाह रहे थे देखिए उसका हमने ग्यापन दिया है माननिये जो डियारम होद है उसके पास हमने उनको पहुचा दिया है और अभी हमारा स्थिप एक ही उद अपक्षा की थी हमने उनसे अपक्षा की थी कि वे हमारे चेत्र में आएंगे जीतेंगे तो मुल्टाई की जो ट्रेनों की समस्या उसका समाधान करेंगे परन्तु ऐसा नहीं हुआ है यह दुर्भाग की बात है जी बहुत बहुत दनेवा परीचे मैं वहीत पड़ान जना अंदुलन मंच का एक अधना सा सिपाई हूं और हमारा जो अंदुलन चल रहा है इस बात को लेकर है कि मुल्टाई पवीत्र नगरी गोसीता यहां से तापतिन जी का उद्गम इस्थान है जो सूरत तक गई हुई है तो ऐसी जगह पर ट्रेनों के स्टाप हमको मिलने चाहि यहां पर जो है जो भक्त लोग आते हैं श्रद्दालू लोग वह आसानी से आतके यहां के लोग जो विद्ध्यारतियों पढ़ाई के लिए उचित जगह पे पहुँचें कारोबारी लोग उचित जगह पहुँचें आप पहले दिन से इस अंदुलन को समर्थन दे रहे है पहले दिन से दे रहा है और पहले भी जो इसके पहले भी जो अंदुलन हुए है उन सारे अंदुलनों के अंदर हमारा यहां पे सक्री सयोग रहा है और आगे भी रहेंगा इस उम्मीत के साथ में हम यह अंदुलन कर रहे हैं कि हमको ट्रेनों के स्टाप मिलने चाहिए स्टापेज को लेकर इसके पूर सांसद जोती दूर्वे से मांग करते रहें वर्तमान सांसद हमारे डीडी विके से भी हम ग्यापनों के मादम से और संपूर्ण जो रेल्वे के अधिकारी उनको भी इसकी सूचना देते विए हमेशा मुलताई नगर के लिए स्टापेज को लेकर मांग करते रहें और बहुत दुर्भागे के बात है कि पूरे देश के अंदर तीर्वे से इस्तलों पर जो बड़ी बड़ी ट्रेने से लेकर छोटी ट्रेनों का स्टापेज दिए जा रहा है लेकिन मुलताई तापती तीर्ट होने के पाश्याद भी प्रेनों का और जना अंदल मंच लगातार संगर्शरत है, हम आशा करते हैं कि भारती जनता पार्टी का शेशन मुल्ताई से लेकर दिल्ली तक है, और वो इस बात को गंबिरता से ले, मुल्ताई तीर से इस्तल है, और यहां शिग्र ताथ शिग्र इस्टापेश कम से कम अमरावती जबल पूर्पूर का इस्टापेश दे, ताकि जो अधिवक्ता कोट के कारेों के प्रती लगातार आना जाना रहता है, और नगर को इसका लाब मिले, राजरानी परियार, जन्मंच की एक छोटी सी कारे करता हूं, जन्मंच सभी दलो को मिला कर बना हुआ बंच है, इसमें सभी क विचारधारा है, नगर में शेत्र में जो अकर्मन जन्मंच का निर्माण हुआ है, लगातार ट्रेनों की मांगों को लेकर के जन्मंच जन्मंच के बीच में जा रहा था पहले भी, और अभी पूरी तरह से व्यापारियों का, युवाओं का, नगर के सभी लोगों का जन् जन्मंच को से मांग कर रहे हैं कि आप ट्रेनों को रुकवा कर ही इस धर्ना अंदोलन को स्थखित करना, हमारा धर्ना अंदोलन जो है वो गांधिवादी तरीके से चल रहा है, और बहुत शांति पूर्ण धंसे, गांधिवादी तरीके से हम चाहते हैं कि हमारे शेत्र के स सब्सक्राइब करेंगे आप हमारे शेतर के लोगों को यातरा सुलब करवाने के लिए ट्रेन रुखवाने का कारी करें जै हिंद जै भारत शातियों में एक जन्मंच का सिपाई हूं और जन्मंच जो आंदोलन है इस फिलाल वर्तमान में ट्रेनों के स्टापेश के लिए यहां पर धरना पदर्शन किया जा रहा है और आगे भी अपी तक जारी रहेगा पूर में जै भी हमारे जन्मंच के लोगों ने रेलों को स्टापेश के लिए यहां पर धरना पदर्शन किया बीज दिन पच्छित दिन का किया था उस वक्त हमारे सांसाद महुदाई जी ने और प्रसाशन ने और रेले बोल ने हमें आस्वासन दिया था कि हम यहां पर ट्रेनों का स्टापेश करेंगे करा देंगे पर अभी तक उन्होंने हमारे यहां पर 13 वर्सों से हम विगत देख रहा है कि बीजी पी सरकार होने के बाजियूद भी यह ताप्ती पवित्र नगरी मुलताई में इसको पवित्र नगरी का दर्जा दिया है पर यहां सुईदाओं का अव कि प्रवाव है कि विजापारी भाईयों को यहां कि खिसान भाईयों को इस चीज से आवा गमन वाले उसको ली चातरा चातराओं को बाहर पढ़ने जाते है उनको आवा गमन में सीदा होती है जिससे वो पढ़हे नहीं कर पा रही है स्वास के साफ से भी देखा जाए तो म अपने चेनल के माध्यम से सांसान मोदय और सरकार और रेले बोर्ड को ये ध्यान दिलाने का आकरसन करें कि जन्मन की जो मांगे है इसको स्टापेज देने का कि जल्द स्विकार करें और यहां की जनता को कि आवाज सुना जाए और उनको सोलित पढ़ान किया जाए जैन जै अबारत दने बारत नमस्कार क्या नाम है अपका अजाब राधीप के जैस और आप लोगों तक अपनी क्या बात पहुचाना चाहते हैं रेल से संब्द हैं जै हम चाहरा है कि वहीत ते सालों से जो ट्रेन रोल रुकवान दूलन का जो चल रहा है उसे यहां रेल रुखना चाहिए और जंता को यहां उसका फाइदा मिलना चाहिए प्रसाफशन ने इस और विशे इस रूप से ध्यान देना चाहिए नमस्कार मैं सरो प्रथम जन मंच के जिनने इस्थापना की रवी यादो जी के चर्णों में साधर नमन करता हूँ और उसके बाद जो ट्रेन रोल को आंदोलन जो है इसको मैं आपके समक्च रखूँगा लगबग 13 वर्सों से ये ट्रेन अंदोलन की लड़ाई रभी यादो जी के समय से चल रही है और 13 वर्सों से चल रही है और मुलताई की मांग है कि पव燃त्द संगली होने के नाते जनता के लिए जनता के लिए दो दिन तक कि अनेश कुमार रहुत मुलताइसे संगटन के उपात्यक्स जिले के मैं ये मांग करता हूँ कि रेल रोको अंगल में समर्तन देता हूँ और होना भी चाहिए काम साजन प्रसाजन को मेरी आवाज पहुचे उनको और ये काम होना चा हिए मात अपती की पवित्र नगरी में सब लोग बैठे हुए हैं यहां ट्रेन का इस्टापेज देना होगा। देना होगा, देना होगा, देना होगा, मैं योगेन सोनी मुलताई, यहां पर मद्द प्रदेश के अंतरगत बैतुरी जिले की मुलताई तैसल में सोनी पुत्री तापकी जी का उद्गम इस्थाल होने के बाद भी यह पावीत्र नगरी गोशित हो गई है, लेकिन उसके इस्थापेज और अन्य आवागमन के साधन की बड़ोत्री होती है, लेकिन यहां पर विगत 13 वर्षों से सांसर्ट मौदों की उदासिंतर के चलते, आज तक कोई ट्रेनों का इस्थापेज नहीं हुआ, आपकी क्या मांग है शासन से हो गते हैं, हमारी मांग कि यहां पर ट्रेन इस्थापेज हो और मुल्ताई को जिला गोशित किया जाए, आपका आंदुलन की सम्मंद में चल रहा है अब यहां पर? समर्थन के लिए मिल्ताई की जनटा को पूर्न समर्थन देना चाहिँगा और विया पुरुद अपरी चाहिए मैं सभी संगतनों से समर्थन मिला जा रेंगी घुटी नाम संतोसरा है मैं मातापति नगरी मुल्ताई से हूँ और मेरा एक ही कहना है देखो मुलताई एक पवीत्र इस्तल है यहां ट्रेनों की ज़्यादा बहुत ज़्यादा आओ शकता है यह अंदुलन कोई गलत नहीं हो रहा अगर जितने ज़्यादा अगर ट्रेन की यहां पर रुखावट होगी यहां का राजासो बढ़ेगा तो कम स आज मुलताई तैसिल को छोटे सो छोटा करते चले जा रहे तो भी वर्चेस्व नहीं है मेरा कहने के यह आप मुलताई को आगे बढ़ाई है ना क्यूं नहीं बढ़ाते एक बैतुल जीला देख लो तो बैतुल जीले में साथ है और मुलताई तापती नगरी होने के बाद अंदोलन को चरनवत तरीके से बढ़ाने के लिए आपके पस कोई ब्लूब्रिंट है अगर अंदोलन अगर इतने अगर गांधी गीरी से भी नहीं हो पाया तो हो सकता है कि अगले बार हमको पट्री पे भी उतरना पड़ सकता है और मैं यह करूंगा बिलकुल करूंगा क्य उससे ज़यादा बेनिफेट मुलता है कि मुझे भी मिलेगा क्योंकि मैं एक वहां पार हूँ हूँ मैं चाय बेसता हूँ अगर कल को अगर पबलीक हूँ तो मैं यहां पड़िवार पाल सकोगा मेरे पड़िक से भी यही विनती है कि जितना यहां पर वर्चेस्व दे रहो को जिस्त गुजुब दो जोगह पी, हुँती, कर दो कर दो dim도 autoosa है? को जो, का दो दो कि अ हम दो क Caesar को छो कर दो Please कज गो कर वा